ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आप ज्यादातर WebSeries उठाकर देख लीजिए, 80 टू 90% WebSeries ऐसी हैं जिनमें आपको कहीं ना कहीं या तो अश्लीलता नजर आ जाएगी या फिर उसमें आपको गाली सुनने को मिल जाएंगी, और गाली भी जबरदस्ती की। और ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है आजकल की WebSeries में, जिस पर फिर विवाद उठते हैं, नौबत कई बार उस पर बैन लगने की भी आ जाती है। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर गाली के इस्तेमाल पर जेठालाल उर्फ DilipJoshi ने आज बड़ी बात कह दी है। उन्होंने कहा, मैं नहीं जानता कि इस तरह के शब्दों के इस्तेमाल का कोई क्लोज होता है या नहीं, लेकिन इसके बिना भी आप अच्छा काम कर सकते हैं। अगर आप वाकई रियलिटी दिखाना चाहते हैं तो फिर इसके नाम पर तो लोगों का टॉयलेट जाते और नहाते हुए भी दिखा दीजिए। आप ऑडियंस को क्या परोसते हैं ये मायने रखता है। आप जो देखते हैं वो आपके साथ रह जाता है। क्या आप ऐसा समाज बनाना चाहते हैं जहां लोग सिर्फ गाली देकर बात करते हों? हर चीज की लिमिट होती है। अगर कोई चीज लिमिट में है तो वो एंजॉय करने लायक होती है, लेकिन अगर लिमिट से बाहर हो जाए तो आपके लिए परेशानी का सबब बन जाती है। मैं समझ सकता हूं कि वक्त के साथ बदलना और आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, लेकिन क्या गाली देना आगे बढ़ना है? जो पश्चिमी देशों में हो रहा है उसे आप अपने यहाँ चाहते हैं? हमारे देश की संस्कृति और परंपराएं सबसे पुरानी हैं। हमारे कल्चर में बहुत सी शानदार चीजें हैं। ये जाने बगैर आप पश्चिम को फॉलो कर रहे हैं। वो अपने कल्चर में एफ शब्द का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं, इसलिए उनके शोज और कंटेंट में ये अननेचुरल नहीं लगता। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। क्या आप अपने पेरेंट्स से इस तरह बात कर सकते हैं? बिल्कुल सही कहा जेठालाल ने। अगर WebSeries से गाली गलौच हटा दी जाए तो उसका कंटेंट और शानदार हो सकता है, जिस पर लोग बाद में गाली नहीं बल्कि ताली बजाएंगे। जरूरत है अच्छा कंटेंट दिखाने की, बिना अश्लीलता और बिना गाली गलौच के।